राधे राधे दोस्तों, ए, मैं Shelendra sir, physics faculty of Katara defence academy आपके पास एक बार फिर हाजिर हैं नई क्वेश्चन सीरीज के साथ, जिसमें हम आपसे बात करने वाले हैं मैकेनिक्स की, यानी Fluid Mechanics की। पिछली जो वीडियोस थी बेटा, उसमें हमने आपको मैकेनिक्स के बारे में बताया था और बता भी दिया था कि नेक्स्ट वीडियो में हम आपको Fluid Mechanics के बारे में बातें करेंगे। ओके, Fluid Mechanics मतलब फ्लूइड क्या होते हैं? फ्लूइड मतलब जो फ्लो हो सकते हैं। अब फ्लूइड में आपके लिक्विड और गैस दोनों आते हैं, जिन्हें हिंदी में कहते हैं तरल यानी द्रव और गैस, जो बह सकते हैं, जो फ्लो हो सकते हैं, उन्हें फ्लूइड कहते हैं। बेटा जैसे सॉलिड बॉडी होती है, उनकी kinetic energy, pressure, force, viscous आपका फ्रिक्शनल फोर्स, इस प्रकार की बातें होती हैं। वही सेम बातें होती हैं आपके फ्लूइड मोशन में, यानी तरल गति में। ओके, तो आज हम फ्लूइड मोशन के बारे में बात करने वाले हैं। ये 25 क्वेश्चन, 25 टॉप क्वेश्चन मैंने उसमें से छांटे हैं। आप लोग अपने पेन और नोटबुक लेकर बैठ सकते हैं और क्वेश्चंस को, वीडियो को बीच-बीच में पॉज करके बाकी की तरह क्वेश्चंस को सॉल्व करें और उसके बाद फिर आप अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखें। एक बात का और ध्यान रखा करें बेटा, ये वीडियो आपकी यूट्यूब पर है तो रिकॉर्डेड तो है ही सही, तो आप पहले अपने चैप्टर जो है Fluid Mechanics उसको पहले एक बार पढ़ लिया करें, रिवाइज कर लिया करें नोट्स को, तब वीडियो को ओपन, ओपन किया करें। उससे क्या फ़ायदा होने वाला है आपको, उससे आपको ये पता चलेगा कि अपन ने जितना पढ़ा है नोट्स में उससे हम कितना कैच कर पा रहे हैं, क्वेश्चंस को कितना कर पा रहे हैं। क्योंकि ये जो क्वेश्चंस हैं बेटा, ये NDA, AV, navy, air force तीनों के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अगर बात करें एनडीए में तो कम से कम दो क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं Fluid Mechanics से। एयरफोर्स में भी दो से तीन का वेटेज रहता है, सेम वेटेज रहता है आपका नेवी में। क्लियर है बात? अब कोई कहे सर हमारे सेट में तो नहीं आए, तो भाई सेट्स इतने बनते हैं ना, किसी के में एक आ जाता है तो किसी के में चार आ जाते हैं, थोड़ी बहुत तो इर्रेगुलरिटी चलती ही रहती है। इसमें सब लोग ठंड रखें, किसी भी प्रकार से कोई टेंशन ना लें। ओके, रही बात पेपर की, तो पेपर आपका अवश्य होगा, 101% होगा। आप लोग उसके लिए प्रिपेयर रहें, किसी भी प्रकार का कोई बहाना ना बनाएं, घर रहें, सुरक्षित रहें और पढ़ते रहें। ओके, चलिए बात करते हैं बेटा, यहाँ पर आपका है क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें आपसे बोला गया है कि आर्किमिडीज का जो प्रिंसिपल होता है वह किसी बर्तन के लिए जो फ्री फॉल कर रहा है, मुक्त रूप से गिर रहा है, उसके लिए एप्लीकेबल क्यों नहीं होता है। तो मैं आपको बताऊं सबसे पहले आर्किमिडीज भाई ने क्या बात बताई थी। अगर बेटा जी हमारे पास ये कोई बर्तन है, और इस बर्तन में कोई सिग्मा डेंसिटी का लिक्विड भरा हुआ है। ओके, अगर इस पर हम किसी बॉडी को लेके आते हैं जिसकी डेंसिटी रो है तो और मास स्मॉल एम है, तो इस पर नीचे की ओर वेट कौन सा लगेगा सर? सब लोग जानते हैं माँ जी। लेकिन इस लिक्विड के कारण, इस लिक्विड के कारण इस पर ऊपर की ओर एक फोर्स लगता है जिसे बायोएंट फोर्स यानी उत्प्लावन बल कहते हैं। और बेटा इस उत्प्लावन बल की वैल्यू होती है बॉडी के द्वारा खुद के वॉल्यूम के बराबर। किसके वॉल्यूम के बराबर? बॉडी के वॉल्यूम के बराबर, यानी बॉडी का तो वॉल्यूम आएगा, हटाए गए लिक्विड, तो हटाया कौन जा रहा है? लिक्विड हटाया जा रहा है, तो डेंसिटी किसकी आएगी? लिक्विड की आएगी, और साथ में कौन आएगा? G, V sigma G, volume body का, डेंसिटी लिक्विड की। इसे कहते हैं बेटा जी बायोएंट फोर्स यानी उत्प्लावन बल। और बेटा यही आपका इस बॉडी के वेट में लॉस के बराबर होता है, भार में कमी के बराबर होता है। कृपया ध्यान दें, अगर ये बायोएंट फोर्स ना लगता तो क्या वेट में लॉस होता? नहीं होता। तो अगर किसी बॉडी को किसी लिक्विड में डुबोने पर उसके वेट में लॉस फील होता है तो वह लॉस लिक्विड के द्वारा बॉडी पर लगाए गए बायोएंट फोर्स उत्प्लावन बल के कारण उत्पन्न होता है। आई बात समझ में? चलो जी, इसका मतलब ये हो गया, क्वेश्चन तो हमारा ये कह रहा था कि सर जीरो ग्रेविटी में क्या बात हो जाएगी। सर जीरो ग्रेविटी में आपका जो इफेक्टिव जी है, इफेक्टिव जी जो है, अब ये पूरा बर्तन बेटा नीचे आएगा तो माँ जी नीचे लग रहा है, और ए बराबर जी से जब ये नीचे आएगा तो बलमा भी तो लग जाएगा ना ऊपर एक माँ जी वाला, जिसकी वजह से आपका यहां पर रीडिंग हम नहीं पढ़ सकते हैं, और फिर उस समय हम आर्किमिडीज के प्रिंसिपल को नहीं मान सकते। तो बेटा आर्किमिडीज का प्रिंसिपल फ्री फॉल कर रहे बर्तन के लिए एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि बॉडी भारहीन हो जाती है, स्मॉल जी की वैल्यू कम हो जाती है। इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन आएगा? क्वेश्चन नंबर वन का सी ऑप्शन आएगा। एनडीए 2007 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। ओके, चलो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। Question number two, question number two में बेटा आपसे बोला गया है कि the specific gravity, किसी बॉडी की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है यानी जिसे हम आपेक्षिक घनत्व भी बोलते हैं, वो आपका हाइग्रोमीटर के द्वारा मापा जाता है। सब लोग जानते हैं इस बात को बेटा। हाइग्रोमीटर होता कैसा है, चलो मैं आपको बताता हूं इसके बारे में थोड़ा सा। ये इस तरह से एक पाइप होता है और इस प्रकार से थोड़ा सा, हाँ सही बना देता हूं मैं इसको हल्का सा, ये इस प्रकार से होता है। आर्ट मेरी थोड़ी ज्यादा ठीक है पहले से ही, कॉन्सेप्ट पे ध्यान देंगे बेटा, आर्ट पे नहीं।
चलो जी, इस प्रकार से इसमें यहाँ रीडिंग्स होती हैं। यहाँ पर कोई इसमें लिक्विड भरा होता है, कोई भी लिक्विड। क्लियर है बात बेटा? अभी क्या करते हैं, ये लिक्विड कौन सा है, जिस लिक्विड की हमें स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी विशिष्ट, विशिष्ट गुरुत्व यानी आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करना है, उस लिक्विड को हम यहां पर भर देते हैं। अब इसमें बेटा किसी सॉलिड बॉडी को जिसका मास हमें पता होता है उसको हम इसमें डुबोते हैं, तो बेटा उसके वेट में जितना लॉस होता है उसके अकॉर्डिंग हम यहां पर बात कर सकते हैं कि लिक्विड की डेंसिटी क्या थी। फिर वाटर की डेंसिटी से डिवाइड कर दो तो रिलेटिव डेंसिटी फाइंड हो जाती है। इसका मतलब ये किस पे बेस्ड है बेटा, ये आर्किमिडीज के प्रिंसिपल पर ही बेस्ड है, हाइड्रोमीटर। अब बात करते हैं बेटा, अगर हम इसे सी लेवल से किसी हाइट पर लेके जाते हैं तो हाइट पर ले जाने पर स्मॉल जी की वैल्यू घटेगी, और स्मॉल जी की वैल्यू घटेगी तो बेटा डेंसिटी की रीडिंग भी तो कम हो जाएगी, है या नहीं? क्योंकि डेंसिटी जो की जो रीडिंग है ये आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है, ये ग्रेविटी जी पे ही तो डिपेंड करता था। अभी नेक्स्ट, अभी हमने पिछले वाले क्वेश्चंस में इस बात को देखा भी था, है या नहीं? इसका मतलब ये है कि अगर हम इसे हाइट पर ले जाएंगे तो जी घटेगा, जी घटेगा तो रिलेटिव डेंसिटी की जो रीडिंग है, पाठ्यांक जो है आपेक्षिक घनत्व का, वो भी कम होगा, मतलब एक्स से कुछ कम आएगा। इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी। ओके, तो क्वेश्चन नंबर टू का भी आंसर सी है, ये भी एनडीए में पूछा गया क्वेश्चन है। आगे बात करते हैं question number three. Question number three में आपसे बोला गया है कि आप ये स्टेटमेंट्स पढ़िए और इसमें बताइए कि अगर कैपिलरिटी ना होती तो क्या इम्पॉसिबल होता। ओके, यानी कैपिलरिटी कहां कहां यूज में होती है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं बेटा कैपिलरिटी होती क्या है। सबसे पहले बात करते हैं कि कैपिलरी ट्यूब क्या होती है, केश नली क्या होती है। तो बेटा ऐसा पाइप जिसका डायमीटर, जिसका डायमीटर उसके लेंथ के कंपैरिजन में बहुत कम होता है उसे कहते हैं कैपिलरी ट्यूब यानी केश नली। दूसरे वर्ड्स में समझे बेटा तो कैपिलर जो वर्ड है बेटा ये लैटिन लैंग्वेज का है, जिसका इंग्लिश में मतलब होता है हेयर और हिंदी में मतलब होता है बाल यानी केश। तो ऐसी नली जो एक बाल यानी हेयर के साइज की होती है उसे कहते हैं कैपिलरी ट्यूब। अब कैपिलरी ट्यूब क्या हो सकती है, दिए की जो बाती होती है बेटा जी उसके जो रेशे हैं वो सिल्क जो है वो भी आपकी क्या है, कैपिलरी ट्यूब की तरह वर्क कर सकती है। पौधों की जो जड़ें होती हैं बेटा, रूट्स जो होते हैं वो भी आपके कैपिलरी ट्यूब की तरह वर्क कर सकते हैं। मिट्टी के जो पार्टिकल्स होते हैं वो भी कैपिलरी ट्यूब की तरह वर्क कर सकते हैं।
आपने देखा है कि जब खेत को एक बार जोत दिया जाता है तो खेत में नमी आ जाती है। इसका कारण क्या है? खेत में जब हम खेत को जोतते हैं तो मिट्टी में जो कैपिलरी ट्यूब्स हैं वो टूट जाती हैं, जिसकी वजह से खेत में पानी आ जाता है। बेटा आपने पाताली कुएं देखे होंगे। पाताली कुएं कैसे होते थे? उसमें अंदर पानी अपने आप ऑटोमेटिक आ जाता था। किस लिए आ जाता था सर? कि हम उसको उतनी गहराई तक खोद देते थे कि उसके बाद जितना हमें सफिशिएंट वाटर चाहिए उतना वाटर नीचे से कैपिलरी ट्यूब के द्वारा वहां तक आ जाता था। अब जब इतनी बात होने लग गई तो फिर हम लोगों ने माइंड लगाया, मैं भी बैठा हुआ था उस पंचायत में, तो मैंने कहा भाई जब इतने बड़े कुएं खोदने से क्या मतलब है, इससे बढ़िया ये है कि छोटे छोटे कुएं टाइप के खोदिए और उनका नाम रख लिया गया सर हम यहाँ पर बोरिंग कर रहे हैं। देखा है आप लोगों ने, तो उसको बार बार खोदते हैं मिट्टी को, तो कैपिलरी ट्यूब को ही तो तोड़ते हैं, और कैपिलरी ट्यूब टूटती है तो एक जगह ऐसी पहुंच जाती है जहां पर आपका मिस्त्री यूं कह देता है कि सर अब यहां से आप सफिशिएंट वाटर ऊपर की तरफ ले जा सकते हैं, जिसे हम समरसेबल मोटर या किसी भी मोटर के द्वारा ले जाते हैं, है या नहीं? तो बात समझ में आई बेटा कैपिलरी ट्यूब की। ये कैपिलरी ट्यूब का ही प्रिंसिपल्स हैं, बहुत सारे अब बात करते हैं। जैसे पहला है इसमें कि मिट्टी के तेल की जो लैंप है उसका जलना असंभव होता। हाँ जी, जो तेल की बाती में जो तेल चढ़ता है, दिए की बाती में जो तेल चढ़ता है बेटा, वो कैपिलरी ट्यूब की वजह से चढ़ता है। क्या उसमें कोई मोटर थोड़ी ना लगा रखी होती है नीचे समरसेबल की कि नीचे से ऊपर जा रहा है, है या नहीं? तो पहली वाली बात तो सत्य है, तो ये वाला आपका बिल्कुल सही है, पहला ऑप्शन सही है, करेक्ट कर देते हैं। दूसरी वाले स्टेटमेंट को पढ़ते हैं कि हम पाइप के द्वारा पेय पदार्थ, फ्रूट नहीं पीते बेटा इस करके यूं, तो वो कोई वो कोई कैपिलरी ट्यूब की वजह से थोड़ा ना पीते हैं, अपने आप थोड़ी ना आ जाती है आपके मुंह में वो ड्रिंक, वो तो खींचनी पड़ती है प्रेशर की वजह से, है या नहीं? तो वहां पर इसको अप्लाई नहीं कर सकते, मतलब दूसरा स्टेटमेंट कैपिलरी का एप्लीकेशंस नहीं है। ओके, बात करते हैं तीसरे स्टेटमेंट की। तीसरा स्टेटमेंट है स्याही सोखता। स्पंज जानते हैं ना बेटा, कहीं स्याही अगर फैल जाती तो उसको उसके ऊपर डाल देते थे, वो सारी स्याही को वहां से एब्जॉर्ब कर लेता था, स्पंज बोलते थे उसे, स्याही सोखता। तो वो भी कैपिलरी ट्यूब पर वर्क करता है। बात करते हैं कुछ, ये आपका सही हो गया। चौथा जो स्टेटमेंट है वो ये है कि पृथ्वी पर पौधे नहीं होंगे। हाँ जी बिल्कुल नहीं होंगे, क्योंकि पौधों को जो पानी मिलता है वो उनकी उसकी जड़ें ही तो लेती हैं, और जड़ कहाँ क्या किसकी तरह वर्क करती हैं, कैपिलरी ट्यूब की तरह। अरे पेड़ बड़े बड़े हो जाते हैं तो क्या तुम पानी लगाने थोड़ा ना जाते हो, वो नीचे से ले लेते हैं पानी। आपने देखा होगा सरसों का जो खेत होता है उसमें एक आधी पानी लगता है, वरना फिर पानी लगाते ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसकी जड़ें थोड़ा ज्यादा कैपिलरी ट्यूब की तरह वर्क करती हैं, तो उनको पानी लगाने की कोई खास जरूरत नहीं होती है, वो नमी से ले लेती हैं। अरे आपने देखा होगा नहर के बराबर खेत में अपने आप ही ऑटोमेटिक पानी आ जाता है, These all are example of capillary tube, केश नली। क्लियर है बात बेटा? तो इसमें आपका ऑप्शन हो चुका है वन टू फोर सही है इसमें, और वन टू फोर का मतलब है वन टू का फोर मतलब ऑप्शन नंबर ए। क्लियर? बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार में बेटा आपसे बोला गया है कि एक आपका एक से अधिक विशिष्ट गुरुत्व वाले द्रव में बर्फ का टुकड़ा, मतलब एक आइस है, आइस का पीस है यानी बर्फ का टुकड़ा है जो किसी ऐसे लिक्विड में फ्लो हो रहा है, तैर रहा है जिसकी डेंसिटी वन से ज्यादा है, यानी वाटर से ज्यादा है। क्लियर है बात बेटा? तो आपसे बोला है कि अगर ये बर्फ आपकी पिघल जाएगी तो उस समय इस लिक्विड के लेवल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं बेटा, जब बर्फ पिघल जाएगी, मेल्ट हो जाएगी, तो बर्फ क्या बन जाएगी? वाटर ही तो बन जाएगी, है या नहीं? तो जो बर्फ वाटर बन गई है, पानी बन गई है, उसकी डेंसिटी कम ही तो है। डेंसिटी ऑफ लिक्विड, जो इसमें ये लिक्विड भरा हुआ है उसकी डेंसिटी से कम है। और बेटा डेंसिटी और वॉल्यूम एक दूसरे के कैसे होते हैं? अपोजिट। अरे पता नहीं है, रो बराबर होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो डेंसिटी और लिक्विड एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो जो बर्फ को पिघलने से जो पानी बनेगा उस वाटर का जो वॉल्यूम होगा वो लिक्विड, जो जितना लिक्विड उसने हटा रखा था उसके लिक्विड से ज्यादा होगा। और बेटा अगर वॉल्यूम ज्यादा होगा तो फिर वाटर का लेवल ऊपर ही तो बढ़ जाएगा, है या नहीं? बोल नहीं रहे। आई बात समझ में? चलो यहां पर और बात आपको समझाता हूं। इसका तो क्वेश्चन का आंसर आपका हो चुका है, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी, लेकिन इसके अलावा मैं इसमें और भी बातें बताऊंगा आपको, ठीक है? अभी ध्यान से सुनेंगे सारी बातों को। यहां पर एक क्वेश्चन हमेशा बनता ही है इस प्रकार का क्वेश्चन एक। चलो अगर बेटा हमारे पास पानी में बर्फ तैर रही है, तीन प्रकार के क्वेश्चन और बताऊंगा मैं आपको इसमें, ध्यान से सुन लेना सभी लोग। पानी में, ये पानी है यहां तक, इसमें बर्फ तैर रही है, क्लियर है बात बेटा? अब जो आइस तैर रही है, अगर ये आपका वाटर है, क्लियर, तो जब आइस मेल्ट होगी तो वाटर के लेवल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो ध्यान दो बेटा कि जो आइस मेल्ट होगी, पिघलेगी, तो वो पानी तो बनेगी, तो फिर पानी तो पानी में मिल ही जाएगा, वॉल्यूम का तो कोई इफेक्ट रहा नहीं वहां पर। तो उस कंडीशन में अपन कह सकते हैं कि वाटर का लेवल जो रहेगा वो कैसा रहेगा सर? सेम रहेगा। क्लियर है बात बेटा? लेकिन अगर इस आइस के अंदर एक एयर का बबल हो, वायु का बुलबुला हो, एयर का बबल होने का मतलब क्या है कि जो आइस का क्यूब है, घन जो है, ये अंदर से खोखला है। अभी क्या होगा बेटा, जब बर्फ पिघल जाएगी तो ये जो खाली स्थान था अंदर, इसने भी तो जगह घेर रखी थी ना बर्फ की वजह से बेटा, तो इस खाली स्थान को भरने के लिए यहां से पानी ही तो पहुंचेगा, है या नहीं? और पानी पहुंचेगा तो फिर आपका जो लेवल है वाटर का वो लो हो जाएगा, मतलब नीचे हो जाएगा, है या नहीं? अरे भाई आप ऐसे समझिए जैसे हमारे पास कोई लोटा, जानते हैं लोटा, लोटा है और लोटे को हमने पानी में अंदर डुबोया, लोटा बंद है चारों तरफ से लेकिन अंदर से खाली है। अब मैंने उस लोटे में एक छेद कर दिया तो जो अंदर का बाल्टी का जो पानी था बाहर का वो लोटा में ही तो जाएगा, है या नहीं? और लोटा में जाएगा तो फिर वाटर का लेवल बाहर कम ही तो हो जाएगा। वो वाली बात हम आपको यहां बता रहे थे। क्लियर है बात बेटा? लेकिन अगर बेटा यहां पर एक शीशे की गोली होती तो बेटा शीशे की जो गोली है वो अपने बराबर वाटर को पहले ही डिस्प्लेस कर चुकी है, तो उस कंडीशन में जो आपका वाटर का जो लेवल होगा वो फिर वापस से कैसा रहेगा सर? सेम रहेगा। तो शीशे की गोली होगी तो सेम रहेगा, अगर आपका एयर का बबल होगा तो लो रहेगा, और आपका अगर केवल आइस होगा तो उस कंडीशन में भी सेम रहेगा। याद रखेंगे आप इस चीज को, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट था ये। चलो क्वेश्चन नंबर चार के बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की। क्वेश्चन नंबर पांच, इसमें आपसे बोला गया है कि the fraction of ball floating inside the liquid, यानी अगर कोई बॉल बेटा किसी लिक्विड में फ्लो मतलब तैर रही है तो उस समय उसका अंदर जो पार्ट है वो किस पर डिपेंड करता है। सबसे पहले इसके बारे में बात कर ही लेते हैं बेटा जी। तो ध्यान दीजिए, अगर कोई बॉल तैर रही है जिसका कुछ पार्ट बाहर है और कुछ पार्ट अंदर है, सपोज that ये बॉडी है, इसका बाहर का पार्ट है we out और अंदर का पार्ट है we in, volume जो है और टोटल वॉल्यूम आपको पता ही है। तो बेटा अगर इसका जो वेट होगा बॉडी का वी क्या होगा बेटा, वी रो जी, क्लियर है ना? ये मास हो गया और ये जी हो गया, माजी हो गया। ये किसके बराबर होगा जब ये तैर रही है? तो ये बराबर होगा बॉडी के द्वारा अपने वॉल्यूम के बराबर हटाए गए लिक्विड। अगर बॉडी की डेंसिटी रो है और लिक्विड की डेंसिटी क्या है, सिग्मा। क्लियर है बात बेटा? लेकिन कौन सा वॉल्यूम आएगा? अंदर का वॉल्यूम ही तो आएगा, क्योंकि अंदर का वॉल्यूम ही तो लिक्विड को हटा रहा है, है या नहीं? इसका मतलब यहां वी इन आ जाएगा। अब इसके हिसाब से अगर हम बात करते हैं बेटा जी, तो जी से तो जी कट जाएगा, तो ये अपने आप में एक फॉर्मूला है, वी इन अपॉन we बराबर होता है rho upon sigma. Rho body की डेंसिटी है और सिग्मा लिक्विड की डेंसिटी है। We body का टोटल वॉल्यूम है और इन जो है ये बॉडी का डूबा हुआ वॉल्यूम, यानी जो लिक्विड के अंदर वॉल्यूम है वो वो वाला है। क्लियर है बात बेटा? तो अगर हम यहां बात करते हैं किस किस पे डिपेंड कर रहा है, फिर ये वाला पार्ट आपका जो है ये डिपेंड कर रहा है बॉडी की डेंसिटी पर और लिक्विड की डेंसिटी पर, यानी गेंद की डेंसिटी पर डिपेंड करेगा लिक्विड पर। इस हिसाब से आपका पहला सही है स्टेटमेंट और तीसरा सही है। और पहला और तीसरा कौन से वाले ऑप्शन में है? सी ऑप्शन आपका यहां भी करेक्ट होने वाला है। है या नहीं? मास पर डिपेंड नहीं करता मेरे भाई। क्लियर? चलो क्वेश्चन नंबर पांच, इस फॉर्मूले को आप याद रखना, ये आगे भी यूज हो जाएगा अभी आपका। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। Question number six, question number six में आपसे बोला गया है बेटा कि अगर हम किसी बर्तन की दीवार पर प्रेशर अप्लाइड करते हैं तो वो प्रेशर किस प्रकार से फ्लो होता है। तो ध्यान देना बेटा इस बात को। पास्कल भाई हमसे कह के चले गए थे, मैं और वो एक दिन मिल्क बार में खाना खा रहे थे, तो उस समय उन्होंने मुझे बात बताई, मैं आपको बता देता हूं कि अगर हम इस सरफेस पर यहां पर कोई प्रेशर पी नॉट अप्लाइड करते हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि सर ये पी नॉट जो प्रेशर है ये सभी पॉइंट पर पी नॉट हो जाता है। सपोज that अगर यहां पॉइंट ए है तो ए, ए बी सी सभी जगह जो प्रेशर है बेटा जी ये P naught P naught P naught हो जाता है। ऐसा कुछ लोग कहते हैं जो कि बिल्कुल गलत है। बेटा पी नॉट क्यों हो जाएगा, प्रेशर तो अलग-अलग रहेगा ना, ये प्रेशर पी नॉट से हर जगह बढ़ जाता है। कृपया ध्यान दें, दोबारा सुने, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। पहले गलत स्टेटमेंट बोल रहा हूं मैं कि किसी लिक्विड की सरफेस पर एक्सटर्नल प्रेशर लगाने से उस लिक्विड के अंदर हर एक पॉइंट पर प्रेशर इक्वल हो जाता है, ये स्टेटमेंट गलत है। तो सही स्टेटमेंट क्या है? सही बात यह है कि कोई एक्सटर्नल प्रेशर लगाने से वह एक्सटर्नल प्रेशर हर जगह समान रूप से बट जाता है। मतलब इस सी पॉइंट पर जो इसका पहले प्रेशर था पीसी, उसमें जुड़ जाएगा पी नॉट. इसी प्रकार अगर यहां पहले कोई प्रेशर था पीबी तो उसमें जुड़ जाएगा पी नॉट. ऐसे ही यहां पर भी पहले जो था वो पी है, तो क्या ए बी सी तीनों पर प्रेशर सेम है? नहीं, केवल जो आया था वो सब में समान रूप से बटा है। पहले जो था वो तो था ही, सबसे ज्यादा जैसे प्रेशर यहां होगा, फिर यहां होगा, फिर सबसे कम यहां होगा, डेप्थ की वजह से, है या नहीं? तो बेटा प्रेशर बटता है सभी डायरेक्शन में, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर एक पॉइंट पर सेम हो जाएगा। सेम कैसे हो जाएगा? हर पॉइंट का पहले अलग-अलग प्रेशर था ना, आई बात समझ में? चलो, तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा सर? इसमें पहला सही है एक तो स्टेटमेंट आपका कि सभी दिशाओं में बढ़ जाता है, बर्तन की तली पर भी बढ़ जाएगा पी नॉट से, ये भी बात सही है बिल्कुल, बर्तन के अंदर भी बढ़ जाएगा, ये भी बात सही है, मतलब तीनों बात सही है। तो फिर इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा आ जाएगा? ए करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात बेटा जी? चलो, ये क्वेश्चन नंबर छह था। पास्कल के नियम के बेटा जो एग्जाम्पल हैं वो हैं आपके हाइड्रोलिक लिफ्ट और हाइड्रोलिक ब्रेक जो हैं वो पास्कल के नियम के ही एग्जाम्पल्स हैं, जिसमें आपसे बोला गया है कि किसी जगह अगर प्रेशर अप्लाइड करते हैं तो वह प्रेशर सभी जगह बट जाता है। जेसीबी जो होती है, जेसीबी की खुदाई देखी होगी आपने, जेसीबी जो होती है वो भी पास्कल के नियम पर ही अप्लाइड होती है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे बोला गया है कि जो असंपीड़ित तरल होता है यानी जो इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड होता है उसके फ्लो की वेलोसिटी को किसके द्वारा मेजरमेंट किया जाता है। सबसे पहले पढ़ते हैं कि ये आपका असंपीड़ित यानी इनकम्प्रेसिबल क्या है। बेटा इनकम्प्रेसिबल वो होता है जिसको कंप्रेस नहीं किया जा सकता है, जिसको दबाया ना जा सके उसे कहते हैं असंपीड्य। ठीक है, बर्नौली भाई की जो थ्योरम होती है वो केवल इनकम्प्रेसिबल के लिए ही एप्लीकेबल होती है। आई बात समझ में? चलो अब बात करते हैं, ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट दे रखे हैं, सबसे पहला है सर बैरोमीटर। तो बैरोमीटर से बेटा एटमॉस्फेयर का यानी वायुमंडल का जो प्रेशर होता है उसको मापा जाता है बैरोमीटर के द्वारा। तो पहला अपना ऑप्शन नहीं है ये, वैसे आप याद रख रख सकते हैं कि बैरोमीटर के द्वारा क्या नापा जाता है, एटमॉस्फेयर का प्रेशर नापा जाता है, लेकिन हमारा ये ऑप्शन नहीं है। दूसरा बेटा है आपका वेंचुरीमीटर। वेंचुरीमीटर के द्वारा मापा जाता है बेटा फ्लो वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, यानी जो तरल है उसका प्रवाह वेग नापा जाता है वेंचुरीमीटर के द्वारा, जो कि अपना ऑप्शन सही है। क्लियर है बात? अगर याद करें बेटा तीसरा स्ट्रेन गेज दो तो बेटा इसके द्वारा स्ट्रेन को मेजरमेंट किया जाता है किसी भी फ्लूइड में। और आपका जो डी ऑप्शन है वो है मैनोमीटर। मैनोमीटर के द्वारा बेटा गैस के प्रेशर को मेजरमेंट किया जाता है। तो आपका जो ऑप्शन था वो तो बी सही था इसमें, यानी वेंचुरीमीटर के द्वारा किसको मापा जाता है बेटा जी, फ्लो वेलोसिटी को। और वेंचुरीमीटर डिपेंड करता है आपके इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी पर, मतलब ए वन बी वन बराबर ए टू we to, यानी एरिया ज्यादा होगा तो वेलोसिटी कम होगी और वेलोसिटी ज्यादा होगी तो एरिया कम होगा। आपने देखा होगा जो नल होता है, जानते हैं नल को, और नल थोड़ा ऊपर हाइट से होता है तो उसमें से जो पानी गिराया जाता है बेटा, तो पानी का देखो मैं आपको शेप बताता हूं, आप लोग बिल्कुल समझ जाएंगे फिर इस कहानी को। ये, ये मेरे पास एक नल है इस प्रकार से, और यहाँ से बेटा इसमें से पानी बाहर निकल रहा है, तो पानी की जो बेटा जो धार होती है वो शुरुआत में क्या होती है, ज्यादा बड़ी होती है, और जैसे जैसे पानी नीचे आता जाता है वैसे वैसे उसकी धार छोटी होती जाती है। क्यों? क्योंकि बेटा जैसे जैसे वाटर नीचे की तरफ आएगा ग्रेविटी के कारण उसकी वेलोसिटी बढ़ेगी, और वेलोसिटी बढ़ेगी तो एरिया उसका कम होगा। इसलिए हम कह देते हैं कि नल की जो धार आती है ऊपर से वो नीचे जाते समय पतली हो जाती है। ओके, ठीक है जी। इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी का ये एग्जांपल था, आप लोग इसे भी याद रखेंगे। मास कंजर्वेशन पर बेस्ड होता है इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी, यानी अविरतता का सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर चलिए आठ पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ बेटा थ्योरी का है, आपको याद रखना है कि वाटर वेपर जो होती है, जल वाष्प जो होती है, उसका मास पर यूनिट वॉल्यूम पर कहलाता है आपका एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, यानी निरपेक्ष आर्द्रता। यानी बेटा किसी एयर के किसी फिक्स पर यूनिट वॉल्यूम में कितनी वाटर वेपर है, कितनी नमी है, वो डिपेंड करती है उसकी एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी यानी निरपेक्ष आर्द्रता के हिसाब से। आई बात समझ में बेटा? तो इसका ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर आठ का हो जाएगा सी। क्लियर? चलिए इसके बाद बात करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर नौ की। क्वेश्चन नंबर नौ, इसमें आपसे बोला गया है कि किसी लिक्विड की जो काइनेटिक विस्कोसिटी होती है, गतिक श्यानता जो होती है, वो किसका रेशियो होती है। सबसे पहले बताता हूं बेटा काइनेटिक विस्कोसिटी क्या होती है, गतिक श्यानता क्या होती है। काइनेटिक विस्कोसिटी होती है बेटा जी कोई लिक्विड का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, जब हम उसमें फ्लो करते हैं, मोशन करते हैं, तो उसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वो कहलाता है काइनेटिक विस्कोसिटी। क्लियर है बेटा? मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि फ्रिक्शनल फोर्स और विस्कस फोर्स एक सेम है, वो सॉलिड में होता है और ये फ्लूइड में होता है। जैसे वहां काइनेटिक फ्रिक्शन होता है, ऐसे ही यहाँ पर होती है काइनेटिक विस्कोसिटी। आई बात समझ में? तो वो रेशियो आपको याद रखना है। एनडीए का क्वेश्चन है इसलिए मैंने आपको बताया है इसको। डेंसिटी और विस्कोसिटी का जो कोफिशिएंट होता है, घनत्व और श्यानता गुणांक का जो अनुपात होता है, वही आपका कहलाता है काइनेटिक विस्कोसिटी यानी गतिक श्यानता। तो नौ का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा। याद रखना है काइनेटिक विस्कोसिटी बराबर डेंसिटी अपॉन विस्कोसिटी। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें आपसे बोला गया है कि यदि किसी वाटर की सरफेस पर तेल तैरता है तो पानी का पृष्ठ तनाव क्या होगा। आपने देखा होगा कि मच्छर को मारने के लिए जो मच्छर कीचड़ में या पानी जो नालियों में पानी होता है उस पर मच्छर बैठ जाते हैं ना, उनको मारने के लिए हम उस पर मिट्टी का तेल डाल देते हैं। क्यों डाल देते हैं सर, ऐसा कर देते हैं? क्योंकि मच्छर जो हैं वो सरफेस टेंशन के कारण जो वाटर के ऊपर एक लेयर बनी होती है वहां आराम से तैरते हैं। क्लियर है बात बेटा? अब अगर हमने इस पर तेल डाल दिया है तो तेल डालने के कारण जो मच्छर हैं वो अब उतना सरफेस टेंशन फील नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से वो पानी के अंदर डूब जाते हैं। मतलब तेल डालने से पानी का सरफेस टेंशन कम हो जाता है। क्लियर है बात बेटा जी? ओके, तो इस प्रकार से अगर हम बात करते हैं तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। दस का ऑप्शन हो गया बी। क्लियर है? चलो ग्यारह क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे बोला गया है कि दो खोखले कांच के गोले हैं, सो यानी हॉलो स्फीयर हैं ग्लास के, उन दोनों में एक में पारो आंटी भरी हुई है और एक में भरे हुआ है आपका वाटर, मतलब एक में तो मरकरी है और एक में वाटर है। क्लियर है बात बेटा? अभी बात क्या है कि दोनों वन बाई टेन मतलब थोड़े थोड़े उनका जो दसवां हिस्सा है वहां तक भरे हुए हैं। क्लियर? अब जीरो ग्रेविटी के अगर बात करें बेटा तो जीरो ग्रेविटी में सीधी सी बात है ये दोनों नीचे बॉटम पे तो रहेंगे नहीं, क्योंकि बॉटम पे तो किसकी वजह से रहते हैं, अरे बोल नहीं रहे, ग्रेविटी की वजह से रहते हैं ना। अब बॉटम पे तो रह नहीं सकते तो फिर कहाँ जाएंगे? तो अब हमें पता है कि जो पानी होता है वो तो कांच से चिपकता है, है या नहीं? और ये एंगल ऑफ कांटेक्ट में बात नहीं करी थी इसके बारे में। जिन सॉलिड और लिक्विड का एंगल जो होता है, एंगल ऑफ कांटेक्ट जो होता है वो 90 डिग्री से कम होता है, वो आपके चिपकते हैं। और पानी और कांच के लिए होता है 8 डिग्री, जबकि प्योर वाटर के लिए होता है 0 डिग्री, है या नहीं? तो बेटा ये चिपकेगा तो अगर जब जीरो ग्रेविटी का फील्ड आएगा तो ये तो वाटर के ऊपर, कांच के ऊपर पहुंच जाएगा, गोले के ऊपर, यहां इस वाले पॉइंट पे पहुंच जाएगा और पहुंचकर यहां क्या बना लेगा, लेयर बना लेगा। क्लियर है बात बेटा जी? लेकिन जो मरकरी है, पारो आंटी हैं, ये तो नहीं चिपकती हैं, क्योंकि इनका आपका जो एंगल ऑफ कांटेक्ट होता है वो होता है 138 डिग्री, तो ये नहीं चिपकती हैं, तो ये बीच में ही तैरती रहेंगी। क्लियर है? तो पानी लेयर बना लेगा, जबकि मरकरी पारो आंटी जो है वो तैरती रहेंगी। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर अपना बी यहां पर सही हो जाएगा। क्लियर है बात बेटा जी? ओके, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यदि कोई लिक्विड किसी सॉलिड से नहीं चिपकता है तो एंगल ऑफ कांटेक्ट क्या होगा? तो अधिक कोण होगा, मतलब 90 डिग्री से ज्यादा होगा। क्लियर है बात बेटा? क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 12 में बेटा आपसे बोला गया है कि डेंसिटी ऑफ कास्ट आयरन, यानी कोई आयरन है जिसकी डेंसिटी आपको दे रखी है, हम फाइंड करनी है, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखी है 7.20। बेटा स्पेसिफिक ग्रेविटी को रिलेटिव डेंसिटी भी बोलते हैं, जो होगा density of iron upon density of water, है या नहीं बेटा जी? और ये आपको कितना दे रखा है 7.20। क्लियर बेटा? अगर जो ऑप्शंस की तरफ जाएं तो बेटा वो किलोग्राम पर मीटर क्यूब में दे रखे हैं, तो density of water kilogram per metre cube में होती है 1000 और ग्राम में कितनी होती है 1। क्लियर है बात बेटा? इसको उधर ले जाएंगे तो डेंसिटी ऑफ आयरन बराबर जो आपका आंसर आएगा वो आएगा 7200 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। क्लियर? इस प्रकार से ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका सही हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12 के बाद बात कर रहे थे तेरह। तेरह में बेटा आपसे बोला गया है कि बाल्टी के छेद में पानी परवलयाकार पथ में मोशन करता है, अगर बाल्टी फ्री फॉल करेगी तो पानी का पाथ क्या होगा? तो बेटा जी देखो सुनो, आपके पास ये है, ये बाल्टी है, यहां से पानी गिर रहा है तो इस प्रकार से गिरता है, जिसकी बेटा वेलोसिटी भी हमने निकालती थी, वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स होती है अंडर रूट में टू जी एच। अगर ये एच हाइट से ऊपर से एच हाइट से ये वाली हाइट आपकी एच है जहां से इसमें छेद कर दिया है। ठीक है बेटा, तो बात करी गई है कि अगर ये बाल्टी आपकी फ्री फॉल करेगी तो उस कंडीशन में क्या होगा। तो मैं आपको बताऊं कि अगर हम अपने रेस्पेक्ट में देखें, जमीन पर खड़े आदमी के रेस्पेक्ट में देखें, तो उस कंडीशन में तो जी बराबर यहां पर बैलेंस हो जाएगा, जिसकी वजह से वो जीरो हो जाएगा। लेकिन बेटा अगर हम बाल्टी के रेस्पेक्ट में देखें तो बाल्टी के रेस्पेक्ट में अभी भी ये पैराबोलिक पाथ पर ही मोशन करेगा। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है इसमें थोड़ा सा सही इस प्रकार से होना चाहिए कि पैराबोलिक पाथ होगा लेकिन विद रेस्पेक्ट टू बकेट, मतलब पानी के सापेक्ष परवलय, सॉरी बाल्टी के सापेक्ष परवलयकार मार्ग ही रहेगा उसका। ओके, तो इस प्रकार से अपना ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा तेरह का। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद चौदह की। क्वेश्चन नंबर चौदह में बेटा आपसे बोला गया है कि एक आपके पास कैपिलरी ट्यूब है जिसमें वाटर किसी हाइट तक चढ़ता है। सपोज that ये ट्यूब है, ये इसमें वाटर चढ़ा हुआ है। अब हमने क्या किया बेटा, सपोज that पहले ये एच हाइट तक चढ़ा हुआ था यहां तक, अब मैंने इस ट्यूब को इस तरह से झुका दिया है।
तो अब बेटा इसमें ये एल हाइट तक जाएगा और ये एंगल कितना दे रखा है, 45 डिग्री का। अगर बात करें बेटा तो यहाँ ये हो जाएगा आपका बेस यानी आधार, ये कर्ण हो जाएगा हाइपोटेनियस, ये कॉस ले लेंगे तो कॉस 45 बराबर हो जाएगा आपका यानी बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो एल बराबर हो जाएगा एच बटे कॉस 45, कॉस 45 की वैल्यू वन बाई रूट टू होती है तो आंसर आ जाएगा एच रूट टू। तो पहले एच था, अब क्या हो गया है एच रूट टू, इसका मतलब जो लेंथ है वो बढ़ जाएगी। क्लियर है बात बेटा? ओके, तो अगर ऊपर की तरफ से झुकाएंगे तो कॉस बढ़ेगा, कॉस बढ़ेगा तो लेंथ भी बढ़ जाएगी। लेकिन बेटा एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट पर फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वो तो सॉलिड और लिक्विड के लिए एक फिक्स वैल्यू होती है। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर 15 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, इसमें आपसे बोला गया है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जो सिल्वर की दे रखी है यानी rho silver upon rho water. अब बेटा रो वाटर तो अपने को पता है 1 है तो उसको लिखने का कोई मतलब नहीं है, बराबर ये है बेटा आपका 11, यानी रो सिल्वर बराबर तो हो गया 11। क्लियर है बात बेटा? दूसरी वाली बात बोली है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी विशिष्ट गुरुत्व जो दे रखा है आयरन का, यानी रो आई बराबर वो है 8। तो बोला क्या है कि वेलोसिटी स्पेसिफिक ग्रेविटी किसकी निकालनी है, सिल्वर की निकालनी है, लेकिन किसके रेस्पेक्ट में, आयरन के रेस्पेक्ट में। तो जिसके रेस्पेक्ट में निकालते हैं उसको नीचे लिखते हैं हमेशा, नीचे आयरन का आएगा और आंसर आएगा ग्यारह बटे आठ, जिसको सॉल्व करने से फाइनली आएगा 1.4, जो कि अपना ऑप्शन नंबर कौन सा है, ए। क्लियर है बात बेटा? जिसके रेस्पेक्ट में निकालते हैं उसको हमेशा नीचे लिखते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 में आपसे बोला गया है कि इक्वल मास थे वाटर और मिल्क के, रिलेटिव डेंसिटी मिल्क की दे रखी है आपको दो, दोनों को आपको मिक्स किया गया इक्वल मास के हिसाब से। तो बेटा देखो जनरल फॉर्मूला मैं आपको बताता हूं, डेंसिटी का जो मिक्सचर होता है अगर इक्वल मास होते हैं तो वो होता है two rho one rho two upon rho one plus rho two. Clear है बात बेटा? अब यहां अगर हम बात करते हैं तो ये हो जाएगा आपका दो गुणा एक पानी का, दो उसका और नीचे एक प्लस दो, फाइनली आंसर आ जाएगा चार बटे तीन यानी वन पॉइंट थ्री थ्री। और इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर है बात बेटा? ध्यान दें इस प्रकार से हम मिक्सचर का निकाल सकते हैं। अगर हमारा ये तो वो मास को सेम करके बोला था, अगर वॉल्यूम सेम होता तो क्या होता, रो मिक्स बराबर होता फिर rho one plus rho two upon two. Clear है? ओके, चलो क्वेश्चन नंबर ये 16 था, 17 की बात करते हैं।
अच्छा, क्वेश्चन नंबर 17 से पहले मैं आपको इसी 16 वाले क्वेश्चन में एक बात और बताता हूं, जो ये फॉर्मूला चल ही रहा था। तो बात देखो बेटा किस प्रकार से कर रहा हूं मैं कि हमारे पास जैसे ये कोई लिक्विड है, इसमें लिक्विड भरा हुआ है वाटर, ठीक है, और इसमें कोई लोहे की कील है, लोहे की या कोई बॉडी है जो यहाँ पर इस प्रकार से है, ठीक। अब इसमें हमने खाली स्थान में, इस बर्तन के खाली स्थान में पारो आंटी को लेके आ गए मैं, यानी मरकरी को लेके आ गया। तो अब इस कंडीशन में इस, इस बॉल जो है आपकी लोहे की जो बॉल है, इसकी लेवल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखो बेटा, जब इसके पास पारो आंटी आएंगी तो आपको पता है कि पारो आंटी की डेंसिटी होती है 7.6 ग्राम पर सीसी और वाटर की होती है आपकी 1 ग्राम पर सीसी। तो ज्यादा डेंसिटी वाला अगर लिक्विड आ रहा है तो मिक्सचर की जो डेंसिटी है वो बढ़ जाएगी, और डेंसिटी बढ़ जाएगी तो बेटा फिर वो इस पर ज्यादा बायोएंट फोर्स ही तो लगाएंगे ऊपर की तरफ, और बायोएंट फोर्स यानी उत्प्लावन बल ज्यादा लगेगा, जिसकी वजह से जो लेवल है इसका, इसका गोली का वो ऊपर उठ जाएगा। तो अगर ऑप्शन आए आपका तो आप कह सकते हैं कि लेवल जो है कांच का वो ऊपर की ओर बढ़ सकता है, ठीक है। अब हमारी जो स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है हम इसके बारे में बात करते हैं। तो बेटा अगर आपका दो बॉडी हैं जिनके एरिया वगैरह कुछ भी हो, मास कुछ भी हो, लेकिन किसी लिक्विड में अगर सेम हाइट पर रखे हुए हैं, सेम गहराई पर रखे हुए हैं, तो दोनों पर प्रेशर जो होता है वो होता है बेटा रो जी एच, वो एरिया पर डिपेंड नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर बेटा हाइट पर डिपेंड कर रहा है, मतलब दोनों का प्रेशर सेम रहेगा और वो होगा वन रेशियो वन। क्लियर है बात बेटा जी? चलो क्वेश्चन नंबर 17 के बाद 18 की बात करते हैं। 18, इसमें आपसे बेटा एक गोल्ड का पीस दे रखा है जिसके अलग-अलग वेट हैं, यानी इसका जो वेट किसमें है, वेट इसका एयर में जो दे रखा है बेटा वो दे रखा है इसका 120 जी। अगर वेट बात करें बेटा किसमें, आ, आपका वाटर में जो दे रखा है वो दे रखा है आपका 80 जी, और वेट किसी लिक्विड में जो दे रखा है इसका वो दे रखा है बेटा जी आपका 60 जी। आपसे डेंसिटी पूछी, रिलेटिव डेंसिटी, अगर बेटा हम बात करते हैं relative density of gold piece की बात करते हैं तो वो होता है आपका फॉर्मूला वेट इन एयर, मतलब 120 upon weight in air minus weight in water. यहां से सॉल्व करेंगे तो कितना आंसर आएगा, 3 आ जाएगा। अगर बात करते हैं बेटा रिलेटिव डेंसिटी यानी आपेक्ष घनत्व उस लिक्विड का, तो बेटा यहां पर आएगा आपका weight in air minus weight in liquid. Clear? Weight in liquid कितना है 60 बटे वेट इन Air minus weight in water, जो कि यहाँ से ऑप्शन आएगा आपका तीन बटे दो यानी एक पॉइंट पाँच। और तीन और एक पॉइंट पाँच कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी में सही है। इस प्रकार से आपका ऑप्शन कौन सा हो चुका है? बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो चुका है। क्लियर है बात बेटा? क्वेश्चन नंबर अठारह के बाद बात करते हैं उन्नीस की। तो इन फॉर्मूलाज को आप याद रखें, पूछे जाते रहते हैं इनसे क्वेश्चंस, हमेशा याद रखते रहें बेटा इन फॉर्मूला को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे बोला है कि एक लड़का जो है वो इस प्रकार से, उसके दो हाथ हैं, दो ही होते हैं आजकल हाथ तो लड़कों के, एक हाथ में तो बेटा उसके में मछली है और बेटा एक हाथ में उसके में क्या है, बाल्टी, इस प्रकार से। अब उसने बोला क्या है कि इस, अगर इस मछली को वो इस बाल्टी में डाल दे जिसमें पानी भरा हुआ है तो क्या उसका वेट पहले से कम या ज्यादा होगा? तो अब कुछ लोग सोचेंगे सर अगर हम इस मछली को पानी में डाल देते हैं तो मछली तो पानी में तैरेगी और पानी में तैरती बॉडी का जो वेट होता है वो लॉस हो जाता है। तो उस कंडीशन में इस लड़के को क्या होना चाहिए, वेट कम फील होना चाहिए। लेकिन ऐसा वास्तव में सही नहीं है बेटा, ध्यान दो बेटा। अगर मेरे पास ये कोई बाल्टी है, ठीक है जी, अब ये जो बाल्टी है इसमें लिक्विड यहां तक भरा हुआ है, अगर मैं यहां पर किसी बॉडी को डालता हूं तो अगर मैं इस जगह हाथ लगाता हूं तो मुझे वेट में लॉस फील होगा, क्योंकि बायोएंट फोर्स यहीं तो लग रहा है। लेकिन बेटा अगर मैं इस बाल्टी के बिल्कुल नीचे बाहर की तरफ हाथ लगाता हूं तो मुझे बाल्टी, पानी और इस बॉडी तीनों का वेट पूरा का पूरा फील होगा। तो वेट में लॉस केवल पानी में हाथ डालने से ही फील होगा, ऊपर से फील या नीचे से फील नहीं होगा। तो अभी भी क्योंकि मछली पानी के अंदर है तो भी उस बच्चे को, उस लड़के को उतना ही वेट फील होगा जितना पहले फील हो रहा था। इस प्रकार से उन्नीस का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्लियर है बात बेटा? ठीक है जी। इस प्रकार एक क्वेश्चन एक बार आया था कि एक भाई साहब नाव में बैठ के जा रहे थे। अब नाव में उनके बाल्टी के पानी भरा हुआ था और उसमें उनके पास दो तीन मछलियां भी थीं। तो उन्होंने सोचा कि भाई नाव अगर डूब रही है तो अपनी मछलियों को पानी में डाल देते हैं, है या नहीं, पानी में डाल देते हैं उन मछलियों को, बाल्टी की जो पानी था उसमें नाव के अंदर उन्होंने डाल दिया, लेकिन उसमें नाव के लेवल में कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, क्योंकि बेटा इफेक्ट पड़ भी कैसे जाता, वो तो भाई वो तो फिर भी तो बाल्टी तो उसी में थी ना नाव में। क्लियर है बात बेटा? तो इस प्रकार से याद रखेंगे, इसका ऑप्शन नंबर हो गया सी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की।
क्वेश्चन नंबर 20, इसमें आपसे बोला गया है कि एक बॉडी का जो वेट है एयर में वो 40 ग्राम है, वॉल्यूम 10 है, तो वाटर it will वेग, तो पानी में इसका वेट क्या होगा। तो बेटा सबसे पहले तो हम यहाँ से डेंसिटी निकाल लेते हैं बॉडी की। बॉडी की डेंसिटी हो जाएगी आपकी रो बराबर, हाँ रो निकालने की जरूरत है नहीं, कोई जरूरत नहीं है, चलो तो कोई मत बात नहीं है। इसका जो वेट दे रखा है वो 40 दे रखा है, मतलब वेट दे रखा है 40 जी, और जो वॉल्यूम दे रखा है वी बराबर वो दे रखा है 10 सीसी। तो पानी में भार, तो बेटा पानी में जो वेट होगा, पानी में जो वेट होगा, वेट इन वाटर, वो बराबर किसके होगा बेटा, रियल वेट के minus W dash. W dash क्या है, वेट में लॉस, जो कि किसके बराबर होगा, बायोवेंट फोर्स के बराबर होगा, है या नहीं। तो जो वेट है बेटा आपका वो कित, कितना है यहाँ पर, ऐसे नहीं समझ पा रहे हैं, चलो तो हम दूसरे तरीके से समझाते हैं, हम कोई फॉर्मूला नहीं पढ़ा रहे आपको, सिंपल बताएंगे अपन। तो यहाँ पर आइए ध्यान दीजिए दोबारा से, हमारे पास ये बाल्टी है और यहाँ पर ये है कोई बॉडी जिसका रियल वेट है आपका यहाँ पर 40 जी। इस बात को तो समझेंगे, क्लियर। जब ये पानी में डुबोई जाएगी तो इस पर ऊपर एक फोर्स लगेगा, लगेगा कि नहीं लगेगा, कौन सा वेट फोर्स लगेगा बेटा, बायोएंट फोर्स लगेगा, और वो बायोएंट फोर्स होगा आपका बॉडी का वॉल्यूम, लिक्विड की डेंसिटी, और साथ में कौन आएगा सर, जी, है या नहीं। और ऊपर ही कौन लगता है बेटा आपका, नॉर्मल लगता है, और ये नॉर्मल ही तो अपीरेंट वेट के बराबर होता है, ये नॉर्मल ही तो हमसे इस क्वेश्चन में पूछा है, है या नहीं। तो बात करते हैं बेटा उस नॉर्मल की, जो पानी में वेट है वो बराबर हो जाएगा 40 G minus V sigma G. बेटा वी कितना दे रखा है 10, पानी का कितनी होती है डेंसिटी 1, साथ में जी, 40 जी माइनस 10 जी, तो फाइनल आंसर आ जाएगा 30 जी। और इस प्रकार से ऑप्शन कौन सा हो जाएगा अपना, ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं, जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 20 की बात कर रहे थे, 21 की बात। क्वेश्चन नंबर 21 में बेटा आपसे बोला गया है कि एक सॉलिड क्यूब है जिसका वेट दे रखा है आपको 700 जी, यानी ये दे रखा है आपको, पानी में तैर रहा है, उसकी लेंथ दे रखी है 10, तो पानी में तैर रहा है तो इसका कितना वॉल्यूम पानी के बाहर होगा। तो बेटा अंदर और पानी के बाहर वॉल्यूम के लिए हम बात कर सकते हैं वी इन, अपॉन we कुल बराबर क्या होता है सर? सब जानते हैं, रो अपॉन सिग्मा होता है। ये बॉडी की डेंसिटी हो गई और ये वाटर की डेंसिटी हो गई। अब रो बराबर कैसे निकालें बेटा? तो रो जो होगा इसका, जो बॉडी का जो रो होगा बेटा वो किसके बराबर होगा? मास। मास कितना दे रखा है? 700। और बेटा वॉल्यूम कितना दे रखा है? 10 साइड है ना, तो क्यूब का वॉल्यूम कितना हो जाएगा? 1000 हो जाएगा, है नहीं, भुजा का क्यूब। तो यहां से आंसर आ गया 0.7। इसको यहां पुट कर लेते हैं तो वी इन बटे वी बराबर हो जाएगा 700 बटे 1000। और बेटा ये इसका तो आपको पता ही है, इसका तो 1 होता ही है, क्लियर, कोई दिक्कत? तो अगर टोटल we 1000 है तो वी इन कितना है? 700 है, तो वी फिर आउट कितना होगा? अंदर अगर 700 है तो बाहर कितना होगा जान? 300 नहीं हो जाएगा, तो 300 सेंटीमीटर क्यूब। क्लियर है बात? सिंपल सी बात। चलो क्वेश्चन नंबर बात करते हैं 22 की। क्वेश्चन नंबर 22 में आपसे बोला गया है कि एक बोट है जिसमें वही वाली बात अभी मैं आपको बता रहा था, तो बोट जो पानी में तैर रही है उसमें कुछ लोहे की क्या रखी हुई है, रॉड रखी हुई है। अगर उन रॉड को पानी के अंदर डाल दिया जाता है तो फिर लेवल, वाटर के लेवल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मेरी बात ध्यान से सुनना। जब वो पानी की जो लोहे की जो रॉड थी वो नाव में रखी हुई थी तो नाव का वॉल्यूम ज्यादा है, नाव बड़ी है बेटा तो नाव का वॉल्यूम ज्यादा है, जिसके कारण जो बोट, बोट के अंदर जो पानी की लोहे की जो रॉड थी वो ज्यादा वॉल्यूम के वाटर को डिस्प्लेस कर रही थी। अब हमने क्या किया है, उन रॉड को वहां से निकालकर किस में डाल दिया, पानी में डाल दिया, तो नाव का लेवल ऊपर उठ जाएगा और वो उतने आयतन को अब नहीं घेर पाएंगी जितना आयतन वो पहले नाव के अंदर घेर रही थी। आई बात समझ में? जिसकी वजह से वाटर का लेवल थोड़ा ऊपर की ओर उठ जाएगा। ठीक है भाई साहब, तो इस प्रकार से अपना ऑप्शन कौन सा हो सकता है, इसमें ध्यान देंगे दोबारा से। ये आपके पास ये बोट है और इस प्रकार से इसमें पानी में लोहा की जो रॉड है ये रखी हुई है, ये समझ लीजिए एक रॉड रखी हुई है। अभी मैं इसको यहां से निकालता हूं तो ये खाली जगह छोड़ेगी, इस खाली जगह की भरपाई ये लोहे की रॉड कर लेगी? नहीं कर लेगी। और लोहे की रॉड नहीं कर पाएंगी तो उसकी वजह से जो वाटर का लेवल है सॉरी वो नीचे हो जाएगा, मतलब गिर जाएगा, फॉल हो जाएगा। यानी इसमें ऑप्शन कौन सा आएगा अपना, ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। उतने आयरन की जो रॉड है वो उतने वॉल्यूम को घेर नहीं पाएंगी जितना वॉल्यूम उन्होंने नाव में बैठकर घेरे हुए था। ठीक है जी, तो क्वेश्चन नंबर ये आपका 22 है जिसका ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर तेईस में आपसे बोला गया है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला है कि भाई प्रेशर जो होता है किसी पॉइंट पर जो अप्लाई होता है वो सभी डायरेक्शंस में अप्लाइड हो जाता है, ये वाली बात बिल्कुल सही है। पास्कल का नियम भी यही है, तो पहला तो ऑप्शन सही हो गया। दूसरा ऑप्शन है कि लिक्विड एट रेस्ट अप्लाइड, नहीं भाई डेप्थ में जाने के साथ, गहराई में जाने के साथ तो प्रेशर बढ़ता है और यहाँ प्रेशर घटना बोल रहे हैं, तो दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा सर, गलत हो जाएगा। तीसरा option pressure act normally on an area, किसी भी क्षेत्रफल पर जो प्रेशर होता है वो लंबवत आपतित होता है। हाँ जी, परपेंडिकुलर तो होता है, पैरेलल परपेंडिकुलर ही तो फोर्स जो अप्लाइड होता है उसी को तो प्रेशर कहते हैं। क्लियर है बात बेटा? तो ये वाली बात भी सही है, तो सी भी इसमें सही है, तो ए और सी सही है, मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, डी यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर है बात बेटा? क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस में आपसे बोला गया है कि प्रेशर जो बॉटम पर होता है किसी टैंक के, वो किस चीज पर डिपेंड नहीं करता है। तो बेटा सीधी सी बात है, प्रेशर बराबर होता है रो जी एच, मतलब किस पर डिपेंड करता है बेटा, लिक्विड की डेंसिटी पर डिपेंड करता है। हाँ जी, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें सही है अपना। बात करते हैं बेटा कि उस किस पर डिपेंड नहीं करता है, एरिया ऑफ लिक्विड सरफेस, कहाँ है इसमें area of liquid surface, height पर भी डिपेंड करता है, जी पर भी डिपेंड करता है, है या नहीं? तो एरिया ऑफ लिक्विड सरफेस जो है उस पर वो डिपेंड नहीं करता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा आ जाएगा, सही होगा बी ऑप्शन, यानी एरिया ऑफ लिक्विड सरफेस पर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है बेटा, क्वेश्चन नंबर चौबीस, भाई इस एक्सेलरेशन पर तो डिपेंड करता है ना, तभी तो हम बोल रहे थे फ्री फॉल में वहां पर कोई भी किसी प्रकार से एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि जी बराबर वहां पर जीरो हो जाएगा नेट जी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात, इसमें आपसे बोला गया है कि एक ब्लॉक है लकड़ी का जिसका एक बट्टे चार भाग जो है वॉल्यूम का वो पानी के अंदर है, तो what is the density of wood. तो बेटा अंदर का जो पार्ट होता है वी इन बटे वी बराबर दे रखा है यहाँ पर एक बटे चार, और वो बराबर होता है रो अपॉन सिग्मा। पानी की डेंसिटी कितनी हो जाएगी, एक हजार हो जाएगी। क्लियर है बेटा? इससे ये ट्वेंटी फाइव ढाई सौ बार कट जाएगा, तो रो बराबर आ जाएगा दो सौ पचास किलोग्राम पर मीटर क्यूब। क्लियर है? इस प्रकार से अपना कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, option number B for Bombay यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? तो इस प्रकार के बेटा ये हमारे क्वेश्चंस थे आपके फ्लूइड मैकेनिक्स के, यानी तरल यांत्रिकी के। ये क्वेश्चंस हम, की प्रैक्टिस हमने आपको कराई। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखना और पढ़ते रहो, घर रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो, प्रैक्टिस करते रहो। इसके साथ ही अगली वीडियोज में मैं आपके साथ नेक्स्ट यूनिट के साथ मिलेंगे। हीट की यूनिट हो सकती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की। तब तक के लिए अपने घर रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। राधे राधे।